सिंड्रेला का लहंगा और सेंडल का जादू सिंड्रेला का जनम फ्रांस के एक गरीब परिवार में हुआ था सिंड्रेला जब पान साल की थी तबी सिंड्रेला के मातापिता के मृत्यू हो गई थी अब सिंड्रेला अपनी चाची सूफी और चचेरी बहन चारू के साथ ही रहती है जो सिंड्रेला को बिल्कुल प्यार नहीं करती थी सिंड्रेला की चाची सूफी और चारू दोनों सिंड्रेला पर खुब अचार करती हैं उनसे घर का सारा काम करवाते, सिंड्रेला उनके घर में सिरफ एक नौकरानी बन कर रहती थी ऐसी ही एक दिल पूरे गाउं में घोशना होती है सुनो सुनो सुनो, इस राज़े के सभी लोग ध्यान से सुनो हमारे राज़ा अनालिश के लिए एक कुशल और सुन्दर राजकुमारी की तलाश है जिसके लिए महल में कर रात एक सभा का आयोजन किया जा रहा है उस सभा में जो लड़की हमारे राजकुमार को पसंद आएगी वही बनेगी फ्रांस की महरानी सभा में इस राज्य की सभी युवा लड़कियों को आमंत्रित किया जाता है सभी लड़कियां जरूर आए घोशना मिलते ही पूरे राज्य में खुशी छा जाती है सबी लड़कियां खुद को उस सभा में जादा से जादा सुन्दर दिखानी की तयारी में लग जाती है मा, मैं सभा में क्या तहनू? तू चिंता मत कर मैं तेरी लिए आजी मीना बचार से पच्चास अजार रुपे वाला लहंगा दिला दूँगी सभा में तो तू ही सबसे सुन्दर दिखेगी देखना, राजकुमार तुझे ही पसंद करेगा हाँ मेरी बेटी, तुसे सुन्दर भला कोई है क्या? इस पोरे शहर में चल, अब जली से अपने चहरे पर ये उप्टन लगा ले जिससे ये चांद सा चहरा और लिखर जाए मैं तेरे लिए लहंगा लेकर आती हूँ तभी सुन्दरेला भी उनकी बात सुन लेती है चाची, बाजार जा रहे हो तो मेरी लिए भी कोई सस्ती सी फ्रॉक ले लीजेगा मेरे सारे कपड़े फट गए है मैं सभा में क्या पहन कर जाऊंगी ये सुनकर चारो जोड जोड से हसने लगती है अरे बेवकुफ राजकुमार को अपने लिए राजकुमारी चाहिए नोकड़ानी नहीं समझी, बढ़ी आई सभा में जाने वाली तेरा वहां कोई काम नहीं है राजकुमार तो तुझ जैसी को अपने काम वाली भी न रखे हाँ, पर सभा में तो सभी युवा लड़कियों को बुलाए गया है न अरे करम जली, जन्म लेते ही तो सब को खा गई अब क्या सभा में जाकर राजकुमार की जिनके खराब करनी है तो जैसे मनूस के परचाई से भी लोगों को दूर रहनी चाहिए तुने आज के बाद इस घर के बाहर कदम भी रखे तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, समझी चाची और चारू से इतना सब कुछ सुनने के बाद सिंड्रेला रोते रोते घर के कामों में लग जाती है ऐसे ही दो दिन बीच जाते है चारू आज सुबह से ही बहुत खुश थी क्योंकि आज रात को उसे सभा में जाना था चारू लहंगा पहन कर आती है मैं कैसी लग रही हूँ मा? मेरी बेटी तो बिलको राजकुमारी लग रही है किसी के नजर ना लगे मेरी बेटी को वो सब तो ठीक है मा पर मा मैं अपने हेस्टल कैसे करूँ मुझे समझी नहीं आ रहा है गुरा ना मानो तो चारू तुम्हारा हेस्टल मैं बना दू मुझे बहुत अच्छे अच्छे हेस्टल बनाने आता है हाँ क्यों नहीं बट सबसे अलग होना चाहिए मेरा हेस्टाइल ठीक है चारू सिंड्रेला चारू के बाल बनाते बनाते एक बार फिर अपने मा से बोलती है चाची प्लीस मुझे भी सभा में ले चलिये न मैं घर में अकेली क्या करूँगी मुझे अकेले घर में बहुत ड़ लगता है मैं बस दूर से ही आप सब को देखूँगी प्लीस चाची बड़ी धीट है तुझे जब मैंने एक बार मना कर दिया तो तुझे समझ में नहीं आ रहा रुग तेरा सभा में जाने का भूत अभियोतारती हूँ चल मेरे साथ और फिर इस तरह चाचे सिंड्रेला को घसिटते हुए एक अंधेरे कमरे में ले जाकर बंद कर दीती है अब सड़ यही पे चल बेटी सभा के लिए देर हो रही है फिर मा पिताजी आप मुझे इतनी जल्दी छोड़ कर क्यों सले गए क्या मैं आप लोगों को पसंद नहीं थी क्या मैं इतनी बुरी हूँ मुझे कोई भ्यार नहीं करता चाची तो ऐसा करती है जैसे मैं उनकी बहुत बड़ी दुश्मन हूँ आखिर क्यों मा क्यों मेरे साथ बुरा हो रहा है मेरे क्या गलती है आखिर तभी वहां पर एक तेज प्रकाश होता है और एक बहुती सुंदर परी वहां आती है उठो सिंड्रेला रो नहीं मुझे तुम्हारी माने एक संदिशा देकर मुझे यहां भेचा है तुम इस दुनिया की सबसे खुश नसीब करने वाली है मेरे साथ आओ और फिर इस तरह पर ही सिंड्रेला को अपने साथ बाहर लेकर आती है और अपने जादे सितारा चड़ी से सिंड्रेला के उपर को जादू करती है जादू करती ही सिंड्रेला नौकराने से एक बहुत ही खुपतुरत राज कुमारी में बदल जा बारा बजे से पहले तुम वापस आ जाना बरना तुम फिर से पहले जैसी हो जाओगी इतना बोलकर परी वहां से चली जाती है और सिंड्रेला सभा के अंदर जाती है सिंड्रेला जैसे ही महल में पहुशती है सब के नज़े सिंड्रेला की तरफी होती है अरे इतनी सुन्दर लड़की कौन है? कहां से आई है? हमारे यांकी तो नहीं लगती पर बहुत ही फ्यारी है चारों बे सिंड्रेला को देखकर उसे नहीं पहचान पाती है चारों सिंड्रेला के आगे जाकर खड़ी हो जाती है कुछी देर में राजकुमार अनालिश आते है अनालिश के आते ही उसकी नजर सबसे पहले सिंड्रेला पर जाती है और उससे हटती ही नहीं है राजकुमार को सिंड्रेला एक ही नजर में इतनी पसंद आती है कि वो उसे ही अपने राजकुमारी के रूप में पसंद कर लेती है राजकुमार सिंड्रेला की तरफ बढ़ी रहे थे लेकिन चारों को लगता है कि राजकुमार उसके तरफ आ रही है देखो मा, राजकुमार को मैं ही पसंद आई हूँ वो मेरी तरफ ही आ रही है की नजर घड़े के काटो पर जाती है इन भुगवान 12 बजलेवाली है मुझे जल्दी नहीं से निकलना होगा और फिर सिंड्रेला राजकुमार का हाथ छुड़ा कर वहां से चली जाती है अरे सुनिये तो हेलो यह आपकी सेंडल तो लेते जाए लेकिन सिंड्रेला मुढ कर ही देखती और भागते हुए अपने घर की तरफ चली जाती है इधर राजकुमार सिंड्रेला को हर तरफ ढूनते हैं लेकिन वो उसे कहीं नहीं मिलती बस मिलती है तो उसकी एक सेंडल जो भागते वक्त वहां छूट गई थी राजकुमार सभा में उपस्तित सभी लड़क में सिंड्रेला ही आ रही थी मंत्री मुझे किसी भी हाल में इस सेंडल वाली लड़की चाहिए मैं शादी करूंगा तो सरक इसी सेंडल वाली लड़की से राजकुमार राज से हम हर जगा इस सेंडल वाले लड़की को ढूने की कोशिश कर रहे हैं पर वो हमें कहीं नहीं म पता वो आसमान से तो नहीं आई थी ना इसी राजे से आई थी जाओ और राजे का एक घर छान मारो मुझे हर हाल में वही लड़की चाहिए जो हुकुम महराच और फिर मंत्री को सिपाही के साथ पूरे राजे के एक घर में जाकर उस लड़की का पता लगाने की कोशिश करत हैं लेकिन वह लड़की उन्हें नहीं मिलती अंत में वह सूफी के घर आते हैं और वह सेंडल चारों को ट्राइ करने देती हैं यह मेरी ही सेंडल है देखो मेरे पैरों में फिट भी आ गई क्या बकवास है सेंडल तुम्हारे पैरों से बड़ा है तुम्हें जूट बोलने सेंडल पहन के दिखा सकती है आप भी मंतरी जी क्या मजा कर रही है उस लोक रानी को इतनी मैंगी सेंडल पहनना तो दूर उसने इसे सपने में भी देखा तक नहीं होगा वह उसका हो ही नहीं सकता जितना कहा जाए उतना ही बोला कीजिए राजा का हुकम है सभी लड़किय सेंडल पहना कर देखा जाए संडल पहने सेंडल पहनते ही सेंडल के पैरों में वह सेंडल बिलकुल प्रटाता है यह देख्कर सभी हैरान रह जाते हैं तो आप ही है जो रात मैं महल में आई थी चलिए हमारे साथ और फिर मंतरी स килोला को बहुत ही इज़त के साथ महले आती अच्छा तो आपका नाम सिंड्रेला है सिंड्रेला मैं आपको अपने राज्चे और दिल की रानी बनाना चाहता हूँ क्या तुम मुझसे विवा करोगी सिंड्रेला खुशी-खुशी हां कर देती है और फिर सिंड्रेला और राजकुमार की बड़े ही धूर्वधाम से करें और हाँ दोस्तों अगर आपने अब तक हमारे चैनल चंदर टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जल्डी से नीचे लाल बटन दबाकर अभी कर ले तो मिलती हूँ आप से फिर किसी नई कहानी के साथ तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें बाइब करें दोस्तों